ब्रह्मनंद जी भी कहते हैं अरे मनी ये दो दिन का मेला रहेगा कायबन जग का जहमेला रहेगा अच्छा विचार करिए सच में जिन्दगी दो ही दिन की है क्या हमें तो बहुत दिन तक से समझ नहीं आया कि जिन्दगी दो दिन की है लेकिन जब बाद में जब विचार करने लगे न, तब समझाया ये जिन्दगी सच में दो ही दिन के है कौन-कौन से दिन? एक जन्म का दिन और दूसरा मृत्यों का दिन जिस दिन हम जन्म लेते हैं, उस दिन हमारे जन्म में कितने लोग आ रहे हैं समझिएगा, हम जिस दिन जन्म लिए, उस दिन हमारे जन्म उस्तों में कितने लोग समलित होए और जिस दिन हम मर गए, उस दिन कितने लोग आए यही आपकी कमाई दिखती है मरने के सब आपने कितना कमाया आए धर नहीं है बैया पैसे नहीं है पैसे तो सब कमा लेते आपने जन कितना कमाया है ये दो ही दिन है और मैं तो कहूँ उसके बीच का जो समय होता है यही जीवन है और इसी जीवन में जिन्दगी में सदा मुस्कुरा ते रहो फासले कम करो दिल में लाव ते रहो जीवन में सदेव ये बात ध्यान रखना चाहिए कि इस दुनिया में मेरा कुछ शत्यू ना हो कोई शत्रू ना हो और एक बाद बताओं भया जीनिके सत्रू नहीं है इस दुनिया में एक भी विरोध करने वाला नहीं खेर विरोध करने वाले तो हो सकते हैं अच्छी चीजों का विरोध होता है लेकिन अगर आपके अगर शत्रू नहीं है तो आपसे अमीर इसिद्रिया में कोई नहीं आपसे अमीर नहीं आपसे धनवान नहीं आपसे संपतिवान नहीं आपने दुआओं क्यों धन कमाकरिकर रखा और जब जीवन में जब दवा काम नहीं आता है न भईया तब दुआ काम आती है एक भगत तो भगवान शूरी से कह रहे थे जब तक तेरे महरे नजरे की हवा ना लगे तब तक कोई मरीज को कोई दवा ना लगे जब तक आपके कृपा नहों ना तब तक मरीज को कोई दवा नहीं लग सकता उनकी कृपा